बॉलिवूड अभी नेतरी सोनाली बेंडरे एक जन्वरी को अपना जन्मदिन मनाती है फिल्मों में आने से पहले सोनाली ने मॉडलिंग एक शेत्र में काफी नाम कमाया था 19 साल की उम्रह में सोनाली की पहली फिल्म आग रिलीज में थी इस फिल्म के लिए उन्हें फिल्मफेर का New Face of the Year का एवाड भी मिला था 1996 में सोनाली की फिल्म दिल जले रिलीज हुई थी इसमें उनके साथ अजे देवगन थे फिल्म सूपर हीट रही इसके बाद सोनाली की कई फिल्में आई जो सूपर हीट रही थी इनमें सुनली शेटी के साथ भाई, आमिर के साथ सर्फरोश और शारुक के साथ डुप्लिकेट में उनके करदार को काफी पसंद किया गया साल 2018 में पता चला था कि सोनाली को कैंसर है कैंसर का इलाज करने के लिए वे न्यू यॉर्क गई जहां कुछ महीनों तक उनका इलाज चला सुनाली कैंसर के इलाज के दौरान समय समय पर सोशल मेडिया के जरिये अपने फैन से जुड़ी रही और पल-पल की खबरे भी देती रही थी ऐसे में सुनाली के पती गोल्टी पहल ने हर मुश्किल घड़ी में उनका होसला बढ़ाया सुनाली लंबे समय से फिल्मों से दूर है वो आखिरी बार साल 2013 में फिल्म Once Upon a Time in Mumbai दोबारा में केमियो रोल में नसर आई इसके बाद वो बॉलिवोड से दूर हो गई Bureau Report, Indian Film History For more interesting and updated Bollywood news, please subscribe Indian Film History YouTube Channel